ना दूद ना कोई डेरी प्रोड़क्ट गजब तरीके से तयार हो रहे फूड आइटम्स बिना डेरी प्रोड़क्ट के आइसक्रीम और पनीर के बाद अब हवा से बटर बनाने का दावा जिहां अब हवा से तयार होगा बटर वाइट बटर, यलो बटर के बारे में तो हम सभी जानते हैं लेकिन अब बाजार में एक ऐसा कमाल का बटर आने वाला है जो बगेर डेरी प्रोड़क्ट के इस्तेमाल किये तयार होगा सुनने में भले ही ये बात अटपटी लगे लेकिन ऐसा ही कुछ दावा कर रही है अमरीका की कैलिफोर्निया की एक कमपनी सवोर नाम की इस कमपनी का दावा है कि वो डेरी फ्री बटर बना रही है जिसका स्वाद असली बटर जैसा ही होगा इस दावे पर इसलिए भी यकीन किया जा रहा है क्योंकि यही कमपनी बिना दूद और डेरी प्रोडक्ट के आइसक्रीम से लेकर पनीर तक बना चुकी है अब इस फेहरिस्त में जल्द ही बटर भी शामिल होने जा रहा है यानि कि अब बटर भी हवा से तयार होगा आखिर यह फॉर्मूला क्या है आईए जानते हैं दरसल कमपनी का कहना है कि वो इस बटर को बनाने के लिए थर्मो केमिकल प्रोसेस का इस्तमाल करती है जिसके जरिये कार्बन डायोकसाइड, हाइडरोजन और ऑक्सीजन को कमबाइन करके बटर बनाया जा सकता है यानि इसे बनाने में वो ही कमपोनेंट शामिल किये जाएंगे जो हवा से मिल सकते है कमपनी ना सिर्फ रियल टेस्ट वाला बटर बना रही है बलकि इसके साथ ही ये एन्वार्मेंट के नजरिये से भी काफी फाइदेमंद है ये कमपनी कहती है कि उनके प्रोडक्स में डेरी प्रोडक्ट वाले बटर की तुलना में काफी कम कार्बन फुट्प्रिंट रहता है जो की प्रती किलोग्राम में सिर्फ 0.8 ग्राम ही है वहीं इसके विपरीत 80% फैट वाले अन्सॉल्टेट बटर में 1 किलोग्राम में 16.9 किलोग्राम फुट्प्रिंट होता है इस बटर के बाजार में आने को लेकर कमपनी का कहना है कि अभी इसे बेचना शुरू नहीं किया गया है और इसे बेचे जाने के लिए अपरूवल लेने के फेज में है अभी साल 2025 तक इसे बेचने की उमीद नहीं कर रहे हैं और इसके बाद ही ये बाजार में आ सकता है अभी इसके टेस्ट को लेकर एक पैनल बनाया गया है जो इस पर काम कर रहा है ऐसे में अभी इसके बाजार में आने की उम्मी नहीं है